साथियों नमस्कार मैं हूँ नीरज पटेल और आप देखने नेसल जन्मत ताना साह सरकारों से टकराने वाले सक्स को सबसे ज़्यादा डर होता है जेल जाने का क्योंकि उससे उसकी सामाजिक प्रतिष्ठा जुड़ी होती है लेकिन निर्दोस होते हुए भी अगर कोई व्यक्ती जेल तक हो आता है तो वहाँ से निकलने के बाद वो उतना हिस्तासी हिम्मती हो जाता है उसके अंदर होसला भी आ जाता है कि वो सच्चाई की आवाज बुलंद करे मैं बात कर रहा हूँ डॉक्टर कफील की जो वीरडी म कहानी लेकर आया हूँ जो सिष्टम ने जिनके साथ भद्दा मजाक किया है भद्दा मजाक सब्द इसलिए इस्तमाल कर रहा हूँ क्योंकि डॉक्टर कफील पर योगी आदिनात की सरकार आरोप लगाती है कि आपने अपना जो काम था स्वास सिवा देने का उसमें सितलता बरती है उनके उपर भष्टाचार के आरोप भी लगाया गया ये भी आरोप लगाया गया कि बार्ड नंबर सो जहां से सबसे ज़्यादा बच्चों की मौत हुई है उसके इंचार्ज भी डॉक्टर कफील थे उनके उपर ये भी आरोप लगाया गया कि उस रात जब खोगी आदिना सरकार की जाच रिपोर्ट आती है आई कोड के कहने पर जाच रिपोर्ट कहती है कि डॉक्टर कफील के ऊपर ब्रश्टाचार का कोई भी आरोप सिध्ध नहीं होता है वो रिपोर्ट कहती है कि डॉक्टर कफील अपने काम में सिथलता बरतने के दोसी नहीं पाए गए है वो रिपोर्ट ये भी बताती है कि डॉक्टर कफील ने उन 54 गंटों में अपनी टीम के साथ तक्रीवन 500 ऑक्सीजन के सिलेंडरों का इंतजाम अपने पैसे से या अपने संसादनों से या अपने सोर्स के दम पर किया था उसमें योगी सरकार ने ये भी आरोब लगाया था कि डॉक्टर कफील इनसे फ्लाइटिस बार्ड के नॉडल ऑफीसर थे इसलिए उनकी जिम्मेदारी थी कि अगर ऑक्सीजन गैस के सिलेंडर कम हो रहे थे तो सरकार को समय रहते वो इसकी सूचना देते लेकिन जाच रिपोर्ट में ये भी बात निकल कर के सामने आ गई है कि ये आरोब भी गलत था डॉक्टर कफील नॉडल ऑफीसर थे ही नहीं उस समय नॉडल ऑफीसर थे डॉक्टर भूपेंदर सर्मा तो सवाल ये उठता है क्या कुछ लोगों को बचाने के लिए डॉक्टर कफील जैसे लोगों को बली का बकरा बनाये गया था सबसे बड़ा सवाल तो ये उठता है कि जब डॉक्टर कफील पर काम में लापरवाही बरतने के ब्रष्टाचार के आरोब हैं ही नहीं जब जाच रिपोर्ट खुद ये कहती है कि डॉक्टर कफील ने अपने व्यक्तिकस संसादनों का उपयोग करके आक्सिजन गेस सिलेंडरों का इस्तिमाल किया था और उन 54 घंटों में तमाम बच्चों को बचाने में एक मददगार के तोर पर मसीह के तोर पर सामने आये थे तो फिर आखिर योगी आदितनात की सरकार ने उनको जेल क्यों भेजा था तो क्या डॉक्टर कफील को सिर्फ इस वज़े से जेल भेज दिया गया था कि उनका नाम डॉक्टर कफील था और उनको जेल भेजे जाने से मुख मंत्री योगी आदिनात के जो बोटर हैं वो खोस होते हैं ना सिर्फ सामनती सोच के बोटर खोस होते हैं बलकि तमाम दलित और पिछडे जो भारती जन्ता पार्टी को अपना हितैसी समझ के बोट देते हैं वो भी डाक्टर कफील के जेल भेजे जाने से खुस नजार आ रहे थे अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि तारीख इस व्यक्ति के साथ कैसे गलत हुआ 10 अगस्त 2017 को BRD Medical College से खवराती है कि इनसे फिलाइटिस यानि कि जापारी बुकार के कारण वहां 70 बच्चों की मौत हो गई है जब इसकी तह तक जाया जाता है तो पता ये चलता है कि ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी होने की बज़े से इन 70 बच्चों की मौत हुई थी सिदार्थनास सिंग जो उस समय स्वास्त मंत्री थे वो लगातार इस बात से इनकार करते हैं कि नहीं इस महीने में तो ऐसी मौत हो जाया करती हैं योगी आदितनात क्योंकि गोरगपुर था वो भी इस मामले में लिपापोती करने की कोशिस करते हैं लेकिन जब वो देखते हैं कि डॉक्टर का फील इस मामले में हीरो बन रहे हैं तो 22 अगश 2017 को उनको सस्पेंड कर देते हैं कहते हैं कि आपने काम में सिथलता बरती थी इसके बाद उनके उपर भ्रष्टाचार के तमाम आरूप लगाते हुए 2 सितंबर 2017 को जेल भेज दिया जाता है 25 अप्रेल 2018 को तकरीवन 8-9 महीने के बाद उनको हाई कोट से जमानत मिलती है मार्च 2019 को इलाबाद हाई कोट सरकार को आदेश देती है कि जल्द से जल्द वि 24 अप्रेल 2019 को जांच रिपोर्ट बना भी ली जाती है लेकिन डॉक्टर कफील को जांच रिपोर्ट दी जाती है 26 सितंबर 2019 को यानि की जांच रिपोर्ट आने के बाद भी 5-6 महीने जांच रिपोर्ट डवाय रखा जाता है उसकी बज़े शायद यह हो सकती है कि उस समय पूरे देश में लोग सभा के चुनाव चल रहे थे और लोग सभा चुनाव के दौरान डॉक्टर कफील को अगर इस तरीके से विभागी क्लीन चिट मिलने की सूचना बहाराती तो हो सकता है ये उत्तर प्रदेश में मुखमंतरी योगी आदिदनात और उनकी सरकार के लिए हितकर सावित नहीं होता डॉक्टर कफील को 25 अपरेल 2018 को जमानत मिलती है और 10 जून 2018 को उनके भाई पर जानलेवा हमला कर दिया जाता है जिसमें उनको तीन गोलियन लगती है डॉक्टर कफील को जब पुलिस से से योग नहीं मिलता तो उनको प्रेस कॉनफेर्स करनी पड हुआ है उनके भाई के उपर हमला किया गया गोलियां मारी गई लेकिन ना पुलिस प्रसासन ने कॉपरेट किया ना अस्पताल प्रसासन ने कॉपरेट किया जबकि जिस रात ये गोली मारी गई थी दसजून को उस रात मुख्वंत्री योगी आदिनाथ अपने मठ में मौ तो इस समय गोरकपुर की सुरक्षा ब्यवस्ता किस इस्तर की रही होगी इसके अलावा डॉक्टर कफील ने आंसिक तोर पर ही सही जो उनको रहत मिली है उस पर खुसी जताते हुए ट्विटर पर एक वीडियो पोश्ट किया है उसमें खुसी भी है गम भी है नफरत भी है ग तो नहीं बताया गया कि उस दिन जो सत्तर बच्चों की मौत हुई थी कि उसके असली गुनागार कौन है ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी उस दिन बी रडी मेडिकल कॉलेज में क्यों हुई थी ऑक्सीजन सिलेंडर सप्लाई करने वालों को भुक्तान क्यों नहीं किया जा रहा डॉक्तर कफील एक इंटरव्यु में ये भी कहते हैं कि उस समय जो स्वास्त सिख्षा के महाने दे सकते उनको बचाने की कोशिस की जा रही है। जिम्मेदार कौन है लेकिन 22 अगस 2017 को जैसे ही डॉक्टर कफील का निलंबन होता है उसके बाद 2 सितंबर को उनकी गिरफतारी कर ली जाती है उसके बाद ये मुद्धा पूरी तरीके से बदल करके चैनलों पर केवल डॉक्टर कफील, डॉक्टर कफील होना सुरू हो जाता ह मुख्वंत्री योगी आदितनात यही चाहते थे मुद्धा डाइवर्ट हो गया और वो अपनी नियत में काम्याब हो गये वो लोग परिष्थितियों और सिस्टम के सामने हार जाते हैं उनको डॉक्टर कफील से पेढ़ना लेनी चाहिए कि कैसे सिस्टम के खिलाफ होने क बाबजूद भी जेल से बहार निकलने के बाद उन्होंने अपने जैसी मानसिक्ता के लोगों को धून करके फ्री ओफ कोष्ट में तकरीवन सतर मेडिकल कैम्प आउजित किये और बच्चों को जहां तकलीफ समझ में आई वहां वो नजर आए आपको याद होगा कि बिहार में चमकी बुखार से जो पीड़ थे बच्चे वहां पर डॉक्टर कफील नजर आए उन्होंने बच्चों का इलाज भी किया फ्री में कैम्प भी लगाया और दवाई अभी बाटी डॉक्टर कफील उन लोगों को आज सुक्रियादा कर रहे हैं जिन लोगों ने डॉक्ट कफील को अभी दो-तीन मामलों में ही क्लीन शिट दे दी गई है लेकिन जाच उनके उपर खत्म नहीं हुई है प्राइवेट प्रैक्टिस करने से लेकर कुछ अन्य मामलों की जाच उनके उपर चल रही है जबकि डॉक्टर कफील का कहना है कि वो प्राइवेट प्रैक्टि और सजग बने रहिए, डॉक्टर कफील जैसे लोगों का अपनी ताकत से साथ भी देते रहिए, जै विज्ञान, जै सम्मीधान, धन्यवाद.